Vinee's Mealzz में आज हम बनाने जा रहे हैं बिल्कुल चटपटा बनने वाला प्याज का पराठा। ये पराठा एक बार आप बनाकर खाएँगे ना तो आपके घर में डेली ब्रेकफास्ट में इसकी डिमांड आएगी कि हमें तो वही पराठा खाना है। मेरी रिक्वेस्ट पे एक बार ये बनाकर आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बस इसके लिए हमें प्याज को लेकर बारीक बारीक कट कर लेना है। उसमें थोड़ी सी हरी मिर्ची, हरी धनिया, अजवाइन को हाथ से मसल कर डालना है। साथ में चाट मसाला, भुना जीरा पाउडर, फिर साथ में लाल मिर्ची, स्वाद अनुसार नमक। और फिर हम इसमें एक खास चीज़ डालेंगे, अचार का मसाला। अचार का मसाला डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। सबको मिक्स करना है और इसमें मैंने यहाँ पर डेढ़ चम्मच सत्तू डाला है। बेसन का सत्तू आता है ना, वो मिक्स किया है। सत्तू डालना कंपलसरी है। अगर आपके पास सत्तू अवेलेबल ना हो तो आप बेसन को रोस्ट करके वो भी डाल सकते हैं। उसका कारण ये है कि प्याज में जब नमक डलता है ना तो वो अपना मॉइस्चर रिलीज़ करता है तो वो पराठा बनाते बनाते हमारा फटने लगता है। ढंग से बेल नहीं सकते हम उसे, इसलिए उसमें सत्तू डालेंगे ना तो सारा मॉइस्चर वो एब्जॉर्ब कर लेगा और हमारा मसाला एज it is रहेगा। बस सबको मसाले को हमको अच्छे से मिक्स करना है। फिर जैसे अपन पराठे में स्टफिंग करते हैं, इस स्टफिंग ऐसे भर के उसको बेल लेना है। और हाँ, मेरी रेसिपी आपको अगर ये अच्छी लग रही हो ना तो एक लाइक तो बनता ही बनता है। और ज़्यादा से ज़्यादा इसे आप शेयर करेंगे तो मुझे बहुत सपोर्ट मिलेगा। और मेरे चैनल पर अगर आप नए हों तो प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। देखिए कितना इजीली बन गया ये पराठा। अगर हम इसमें सत्तू नहीं डालते ना तो ये पराठा बेलने में हमें दिक्कत आती है और किनारों से ये फटने लगता है, क्योंकि वो थोड़ा सा मसाला हमारा लूज़ हो जाता। बस आप भी ऐसी कोई भी नई ट्रिक हो तो मुझे ज़रूर शेयर कीजिएगा। और आपको मुझसे कोई दूसरी चीज़ की डिमांड हो कि मैं ये बनाकर बताऊं तो आप मुझे वो भी बताइएगा कमेंट्स में, मैं उसको बनाकर आपके लिए लेकर आऊँगी। तो देखिए बस इसको स्लो आंच पे हम सेक लिया हमने पराठे को और कितना अच्छा पराठा बनकर तैयार हुआ है। बस इसी तरह से पराठे बनाइए। फिर आप इसे टमाटर सॉस के साथ, दही के साथ, हरी चटनी के साथ, किसी के साथ भी इसे सर्व कीजिए। और एक बार ये पराठा बनाकर घर में सभी को खिलाएंगे ना तो आपका भी मन खुद ही करेगा कि अरे सब्जी रोटी कौन बनाए, ये पराठा बनाकर खा लेते हैं। बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही यम्मी बनता है। तो बस मेरी रिक्वेस्ट पर आप इस पराठे को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए सारे पराठे हमारे बनकर तैयार हो गए। गर्मा गर्म इसे सर्व कीजिए और इन्जॉय कीजिए।